Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग चैप्टर नंबर 15 human anatomy and physiology, यानी कि reproductive system का लास्ट लेक्चर, जहां हम लोग पढ़ने वाले हैं parturition के बारे में। parturition का मतलब क्या है? Simply the process of giving birth, है ना। जो प्रोसेस है डिलीवरी की, उसके बारे में जब पढ़ेंगे यहाँ पर, वही क्या कहलाती है? parturition कहलाती है। ठीक है, तो फटाफट देखते हैं डेफिनेशन वगैरह क्या है यहाँ पर। लेबर है ना, उसको हम लेबर भी कहते हैं, लेबर पेन भी कहते हैं उसको हम लोग। तो labour is the process, labour is the process by which foetus is expelled. Expelled मतलब बाहर फेंका जाना, बाहर निकाला जाना, from the uterus through the vagina. Labour एक प्रोसेस है जहां पर फीटस जो है, फीटस पता ना किसे कहते हैं, एम्ब्रियो, फीटस, फटाफट बताओ what is the difference between embryo and foetus. ठीक है, फीटस को एक्सपेल्ड किया जा रहा है from uterus through the vagina से होते हुए, also referred to as giving birth, इसको हम लोग पैदा होना भी कहते हैं। A synonym for labour is parturition. Labour का जो सिनोनिम है वो क्या है? parturition, है ना। तो इसको सिनोनिम माना कि इसी को हम लोग parturition भी कहते हैं। अब एक टर्म और है, the ninth month period of pregnancy is called gestation period. कई बार क्वेश्चन आता है what is the gestation period, एक बहुत सिंपल सा वन मार्क्स क्वेश्चन आ सकता है, what is the gestation period for human, nine month या वीक में आ सकता है, तो 38 वीक 40 वीक वाला कॉन्सेप्ट याद रखना। ठीक है, अब सिंपल सा हम समझते हैं कि आखिरकार जब बच्चा पूरा ग्रो हो जाता है तो वो कैसे, मतलब बॉडी जान जाती है कि अब ये पूरा फुल ग्रो हो चुका है और इसको अब बाहर आना है। ठीक है ना, किसी के पूरा नाइन मंथ होते हैं, किसी के दस पांच दिन ऊपर नीचे हो जाते हैं, कैसे? तो देखो यहाँ पे इसको प्रोसेस को समझाने की कोशिश करता हूं और इसको, हाँ I think पूरा बोर्ड में फिट आ गया ये, ओके पूरा दिख रहा है, तो दिख रहा है ना, ये पूरा बेबी है, ठीक है, और ये यूट्रस, this is the, ये जो इतनी चौड़ाई देख रहे हो ये क्या है हमारे पास, ये यूट्रस है, ठीक है ना। अब देखो क्या हुआ है, बच्चा बड़ा होता गया होता गया होता गया होता गया, और जब बच्चा बड़ा हो गया तो यूट्रस की भी एक लिमिट है ना, पर उससे ज्यादा स्ट्रेच नहीं हो पाएगा वो। तो होता क्या है, जब यूट्रस स्ट्रेच नहीं हो पा रहा है तो बच्चे के दिमाग पर ना प्रेशर, भाई वो जकड़ा हुआ है ना, तो बच्चे के दिमाग पे प्रेशर लगना स्टार्ट हो रहा है, मतलब उसको यूट्रस उसको दबा रहा है। तो जब बच्चे के दिमाग पे प्रेशर लगेगा तो टेंशन में ना तुम्हारी बॉडी कोई मार दे, चोट कर दे, तो हमारी बॉडी स्ट्रेस में आ जाती है। तो बच्चे की बॉडी जो है स्ट्रेस में आ जाती है, और ये जो स्ट्रेस पैदा होता है इसकी वजह से एक इसके दिमाग से, बच्चे के दिमाग से releasing hormone from fetal hypothalamus, foetus के दिमाग के हाइपोथैलेमस से एक हार्मोन रिलीज होता है A C T H from fetal pituitary gland, ठीक है ना।
हाइपोथैलेमस, ठीक है ना, वहां से पिट्यूटरी ग्लैंड को ऑर्डर करता है, पिट्यूटरी ग्लैंड से A C T, A C T H release होना स्टार्ट होता है। ए सी टी एच क्या करता है, जाकर के एड्रिनल ग्लैंड को कहता है भैया एक काम करो, एड्रिनल कोर्टिको, कॉर्टिकल स्टेरॉइड निकालो। ये जो स्टेरॉइड निकलता है ये क्या होता है, हम्म, ठीक है, ये स्टेरॉइड निकला है यहां से यहां स्टेप टू, ये स्टेरॉइड निकल गया। ये जो एड्रिनल कॉर्टिकल स्टेरॉइड्स हैं ये दो काम कर रहे हैं, प्रोजेस्टेरोन सिंथेसिस लेवल को बंद कर दे रहे हैं। प्रोजेस्टेरोन की वजह से क्या हो रहा था कि जो ये लेयर थी ये मेंटेन रह रही थी। दूसरा, oestrogens and prostaglandin synthesis increase हो जाता है, ईस्ट्रोजन और प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेसिस इंक्रीज कर जाते हैं। ये दोनों फैक्टर मिलके क्या करते हैं, यूट्रिन स्मूथ मसल कॉन्ट्रैक्शन को इंक्रीज करते हैं। मतलब कि ये जो यूट्रिन का मसल कॉन्ट्रैक्शन होता है वो इंक्रीज होता है धीरे धीरे करके। इसके अलावा जब ये मसल्स कॉन्ट्रैक्शन इंक्रीज होता है, है ना, ये कॉन्ट्रैक्शन जब होता है तो यूट्रिन मसल कॉन्ट्रैक्शन की वजह से, यूट्रिन इसकी वजह से और प्लस बेबी क्या हो गया, बड़ा हो गया है, तो इस यूट्रस पे खिंचाव पड़ रहा है। क्या हो रहा है, खिंचाव पड़ रहा है। उस खिंचाव की वजह से यूट्रिन जो स्ट्रेच हो रहा है, स्टिमुलेट सेंसरी न्यूरॉन, मदर के यूट्रस से जो कनेक्ट है ब्रेन में जो सेंसरी न्यूरॉन, वो समझ जाता है कि यूट्रस पे क्या आ रहा है, खिंचाव आ रहा है, यानी कि बेबी पूरा ग्रो कर चुका है। ये सेंसरी न्यूरॉन कहां जाते हैं, मैटरनल के हाइपोथैलेमस में जाके मैसेज भेजते हैं, और वो मैसेज फिर कहां, हाइपोथैलेमस से एंड, अ, पोस्टीरियर पिट्यूटरी की तरफ आता है, और पोस्टीरियर पिट्यूटरी को हाइपोथैलेमस कहता है भाई ऑक्सीटोसिन निकालो। ऑक्सीटोसिन निकालते ही क्या होगा, यूट्रिन मसल कॉन्ट्रैक्शन और ज्यादा हो जाएंगे, यूट्रिन मसल कॉन्ट्रैक्शन और ज्यादा होंगे, ये सेंसरी न्यूरॉन कहेंगे भाई और ज्यादा कॉन्ट्रैक्शन होने लगा, और निकालो, ये और निकालेंगे, ये और कॉन्ट्रैक्ट करेगा, फिर मैसेज आएगा। तो मतलब ये साइकिल चलती रहती है, सात आठ घंटे, दस घंटे, बारह घंटे, जितना ऑक्सीटोसिन निकलता है उतना ज्यादा ये कॉन्ट्रैक्ट करता है, उतना सिग्नल यहां वापस जाता है कि अच्छा ये बहुत कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है और निकालो। तो लगातार ये रिफ्लेक्स एक्शन चलता रहता है दस से बारह घंटे, जब तक कि पूरा बेबी एक्सपेल्ड आउट नहीं हो जाता है। This is the parturition. Clear है? इसी को मैंने यहां पॉइंट में लिखा हुआ है, इतना लिख के आ जाएंगे, तीन नंबर हो पांच नंबर हो, खेल खत्म, ठीक है ना। अच्छा दूसरी चीज क्या है, ये डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं है, तुम लोग क्या कर सकते हो, एक बॉक्स बना दोगे इस टाइप से, ठीक है। यहां लिख दोगे फीटस ब्रेन, एक लेयर जोड़ दोगे इसके साथ यहां पर इस टाइप से, और कह दोगे ये यूट्रस की लेयर है। तो इस टाइप से तुम लोग अपना डायग्राम समझा सकते हो, ठीक है ना। आगे आते हैं, अब देखो यहां पर क्या बोल रहा है ये। The fetal hypothalamus secretes are releasing hormone that stimulate adrenocorticotropic hormone ACTH secretion from the pituitary. ठीक है ना, हाइपोथैलेमस से जो हार्मोन रिलीज हुआ है उसने पिट्यूटरी हार्मोन से और पिट्यूटरी ग्लैंड से ACTH को रिलीज करवाया, ठीक है। The fetal pituitary secrete ACTH in greater amount near parturition. जब parturition का टाइम नजदीक आ जाता है तो बहुत ज्यादा अमाउंट में निकलना स्टार्ट हो जाता है, यानी कि प्रेशर पड़ना तो स्टार्ट हो चुका है, फिर और ग्रो होता जा रहा है, तो और प्रेशर में और टेंशन में तो और रिलीज होता है।
एसीटीएच कर क्या रहा है? ACTH causes the fetal adrenal gland to secrete greater quantities of adrenal cortical steroids. ACTH की, एसीटीएच की हेल्प से क्या हो रहा है? एड्रिनल कोर्टिकल स्टेरॉइड ये ज्यादा मात्रा में निकल रहे हैं। अब adrenal cortical steroid travel in the umbilical blood to the placenta, है ना, ये तो मैंने ऐसे दिखा दिया, बट एक्चुअली में क्या है, वो ब्लड से होते हुए मदर के उसमें जाते हैं, प्लेसेंटा में चले गए। In the placenta the adrenal cortical steroid causes progesterone synthesis to level of. Placenta में जाकर के प्लेसेंटा को कहता है प्रोजेस्टेरोन बनाना बंद करो, बंद कर दो भाई, हो गया, अब बच्चा पूरा फुल ग्रो हो गया, ठीक है ना। अब ये लेयर का टूटना जरूरी है एंडोमेट्रियम का, जिससे कि बच्चा बाहर आ सके, बंद करवा दिया। And prostaglandin synthesis to increase, making the uterus more excitable. Prostaglandin synthesis और ये प्रोजेस्टेरोन लेवल जैसे ही बंद हो जाते हैं तो पता है ना प्रोजेस्टेरोन करता क्या है, एंडोमेट्रियम को शांत करके रखता है। तो जैसे ही दोनों बंद हो गए तो एक्साइटेबल हो जाती है, बहुत ज्यादा वहां पे वेव्स कॉन्ट्रैक्शंस वगैरह स्टार्ट हो जाते हैं। द स्ट्रेचिंग, ये काम यहां पर हो गया हार्मोन्स के द्वारा। The stretching of the uterus produces action potential data transmit to the brain through ascending pathway. जो ये यूट्रस स्ट्रेच हो रहा है, एक बॉडी, बच्चे की बॉडी से सिग्नल जा रहा है, दूसरा यूट्रस जो स्ट्रेच हो रहा है उसकी वजह से सिग्नल जा रहा है। एक्शन पोटेंशियल कहां पहुंचा, ब्रेन के पास। Action potential stimulate the secretion of oxytocin from the mother's posterior pituitary, वहां से ऑक्सीटोसिन निकालता है। Oxytocin causes the uterine smooth muscle to contract, जो स्मूथ मसल होते हैं मायोमेट्रियम वाले, उनको कॉन्ट्रैक्ट कराना स्टार्ट कर देता है। जब ये कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो और सिग्नल जाता है, ब्रेन और ऑक्सीटोसिन निकालता है, और ये साइकिल हमारी क्या चलती जा रही है, लगातार रिपीट होती जा रही है। क्लियर है? इतना लिख के आओगे और तब तक रिपीट होती रहती है, धीरे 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 कॉन्ट्रैक्शन बढ़ते रहते हैं, आठ घंटे, दस घंटे, बारह घंटे, और फिर जब बच्चा डिलीवर हो जाता है तो सारी प्रोसेस रुक जाती है। ठीक है, अब क्या कह रहा है, uterine contraction occur in waves. जो यूट्रिन का कॉन्ट्रैक्शन होता है, जो कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट हो गया तो वेव के फॉर्म में होता है, that start at the top of the uterus and move downward eventually expelling the foetus. मतलब जो ये टॉप होता है यूट्रस का, यहाँ, यहाँ से स्टार्ट होता है और ये ऐसे ऐसे दबाता हुआ आता है करके तो बच्चे को बाहर की तरफ ढकेलता है ये। अब लेबर भी दो टाइप के हैं, एक है ट्रू लेबर, ठीक है ना, जो स्टार्ट होता है when uterine contraction occur at regular interval, ये याद रखेंगे। जो ट्रू लेबर, लेबर है, मतलब आपको पता होना चाहिए, बता सकते हो कि लेबर की निशानी क्या है। आपको जो कॉन्ट्रैक्शन है वो रेगुलर, रेगुलर आएंगे, यूजली प्रोड्यूसिंग पेन, और वो पेन, पेन एक रेगुलर इंटरवल पे आएगा आपको। Another symptom of the labor, true labor in some women is localized of pain in the back. दूसरा सिम्टम क्या है, बैक में पीछे एक पेन, एक खास जगह पीछे एकदम एक सेंटर पे एक पेन रहेगा, that is intensified by walking, और चलने से ये दर्द बढ़ जाएगा। ये दूसरी निशानी है ट्रू लेबर की।
The most reliable indication of true labour is dilation of the cervix and shows, एकदम जो ट्रू इंडिकेटर है कि हाँ लेबर वाकई में हो रहे हैं, जो सर्विक्स है वो क्या हो चुका होगा, डायलेशन हो चुका होगा, ठीक है। Shows a discharge of blood containing mucus, और साथ साथ में हल्का सा डिस्चार्ज फ्लूइड म्यूकस सा निकलेगा जिसके अंदर ब्लड आ रहा होगा, ठीक है, इनटू द सर्वाइकल कैनाल, है ना। तो डॉक्टर वगैरह देखा होगा जो फिंगर डाल के टेस्ट वगैरह करते हैं प्रेगनेंसी पहले कि हाँ कि टाइम आया है कि नहीं आया है। एक मूवी भी आई थी अभी जल्दी में गाने के ऊपर, कौन थे, एक आयुष्मान खुराना वाली मूवी आई थी, उसमें भी वो चेक करता है कि हाँ प्रेगनेंसी का टाइम आया कि नहीं। तो इस टाइप से चेक करने के तरीके होते हैं, ठीक है। अब अगर फॉल्स लेबर की बात करें तो फॉल्स लेबर में क्या, pain is felt in the abdomen at irregular interval. यहां पर क्या है, पेन एब्डोमेन पेट में आएगा और रेगुलर नहीं है, आया फिर पांच मिनट नहीं आया, फिर दस मिनट बाद आया, इस तरह से इरेगुलर इंटरवल पे आएगा। But it does not intensify, ये इंटेंसिफाई नहीं होता है, इसकी मात्रा मतलब तेजी नहीं आती इसमें। And walking does not alter it significantly, और चलने से भी इस पेन में कोई फर्क नहीं पड़ता है। There is no show and no cervical dilation, ठीक है। अच्छा शो यहां पर ये दिखाना था, there is no show a discharge of blood containing mucus and the cervical dilation, ये चीज यहां पर हमको देखने को नहीं मिलती है, कब, फॉल्स लेबर में, ठीक है। थोड़ा सा लाइन वहां मिसिंग हो गई है मेरे को लग रहा है, क्लियर हो गया। तो मेन पार्टीशन आएगा तो ऊपर वाला लिखना है, बाद बाकी थोड़ी सी बातें नॉलेज के पर्पज से प्लस समझने के पर्पज से। अब आगे आते हैं स्टेजेस के ऊपर, कई बार क्वेश्चन आता है, ट्रू लेबर के स्टेजेस के बारे में बताइए आप। तो ट्रू लेबर तीन स्टेज में होता है, stage one dilation, stage two expulsion और प्लेसेंटल स्टेज। तो तीन स्टेज कौन सी है? सबसे पहले डायलेशन। डायलेशन मतलब जो सर्विक्स है वो फैलना स्टार्ट करेगा ताकि बच्चा बाहर आ सके। The time from the onset of labour, ठीक है ना, तो क्या कह रहा है, डायलेशन स्टेज कौन सी होती है, जब से लेबर स्टार्ट होता है टू द कंप्लीट डायलेशन, और जब तक कि पूरा डायलेशन नहीं हो जाता सर्विक्स का, ठीक है, of the cervix is the stage of dilation, ये डायलेशन स्टेज कहलाती है। This stage which typically last six to twelve hour, लगभग छह से बारह घंटे की स्टेज होती है ये, ठीक है। फीचर्स, इसके फीचर्स क्या है, regular contractions of the uterus, uterus में रेगुलर कॉन्ट्रैक्शन होगा, usually a rupturing of amniotic sac, और जो एमनियोटिक सैक होता है ऊपर की बच्चे की जो झिल्ली होती है जिसमें बच्चा होता है वो टूट जाता है, and complete dilation to ten centimetre, ten centimetre का कंप्लीट डायलेशन हो जाता है बेटा, ठीक है। If the amniotic sac does not rupture spontaneously it ruptured intentionally, अगर वो फ्लूइड जो सैक होता है बच्चे की जो थैली होती है फूटती नहीं है जिसमें बच्चा होता है, तो उसको जानबूझ के डॉक्टर्स क्या करते हैं, फोड़ देते हैं, फिर तो जरूरी होता है, अदरवाइज बच्चा क्या होगा, बाहर आने में दिक्कत आएगी। तो पहला स्टेज हो गया ये। दूसरे स्टेज में क्या है, एक्सपल्सन, या बच्चा बाहर आ जाएगा। The time ten minute to several hour, इसके बाद जब ये सारा कुछ हो चुका है, छह से बारह घंटे बीत चुके हैं, अब इसके बाद क्या हो सकता है, बच्चा अगले हो सकता है दस मिनट में बाहर आ जाए, या हो सकता है कुछ घंटे ले ले, होता है कई बार। From complete cervical dilation to delivery of the baby is the stage of expulsion. जब सर्वाइकल पूरा डायलेट कर चुका है तो अब तो बेबी को बाहर आ जाना चाहिए, ठीक है। जब सर्वाइकल पूरा डायलेट कर चुका है तो बेबी को बाहर आ जाना चाहिए। जब पूरा डायलेट हो चुका है और बेबी के बाहर आने तक का जो समय होता है वो क्या होता है, स्टेज ऑफ एक्सपल्सन। अब बेबी पूरा बाहर आ चुका है, अंदर क्या रह गया है, प्लेसेंटा का फॉर्मेशन, जो कि निकलना जरूरी है, ठीक है। जो लोग इस फील्ड से जुड़े हुए हैं, नर्सिंग वगैरह या, या फिर हॉस्पिटल वगैरह में जुड़े हुए हैं, तो उन्होंने देखा होगा बच्चे बाद में कुछ हम लोग बोल देते हैं ना कि, कि गंदगी निकलती है। एक्चुअली गंदगी क्या होती है, वो प्लेसेंटा होता है, वो, वो जो बच्चे की नाल से जुड़ा हुआ होता है, ठीक है। तो प्लेसेंटल स्टेज कहते हैं द टाइम फाइव से थर्टी मिनट और मोर, पाँच मिनट या आधा घंटा हो सकता है, उससे ज्यादा हो सकता है। आफ्टर डिलीवरी, डिलीवरी हो चुकी है, अनटिल द प्लेसेंटा और आफ्टर बर्थ। ये जो प्लेसेंटा बाहर निकल के आता है ना, <coughs> इसको हम लोग आफ्टर बर्थ भी बोल देते हैं, is expelled by powerful uterine contraction. Uterine contract करता है और उसको बाहर ढकेल देता है, इज द प्लेसेंटल स्टेज। इसको हम लोग कहते हैं प्लेसेंटल स्टेज, ठीक है ना। These contraction also constrict blood vessels that were torn during delivery, ठीक है ना। ये जो कॉन्ट्रैक्शन होते हैं, जो ब्लड वेसल्स होते हैं ना अंदर, अ, यूट्रस में जो फूट गई होती है, टूट गई होती है, उनको भी कॉन्ट्रैक्ट कर देता है ये वाला कॉन्ट्रैक्शन, ठीक है। Reducing the likelihood of haemorrhage, जिसकी वजह से जो ब्लीडिंग होती है, हैमरेज होता है, वो काफी हद तक रिड्यूस हो जाता है। बात समझ में आ रही है? तो ये हमारे पास क्या था, स्टेजेस ऑफ लेबर। क्वेश्चन आने की संभावना है, अगर क्या कहते हैं parturition से क्वेश्चन आ रहा है तो यह लेबर वाला पार्ट से क्वेश्चन आ सकता है कि लेबर की स्टेजेस कितनी होती हैं। अब सबसे आखिरी में आते हैं लैक्टेशन, जो कि इससे पार्ट जुड़ा हुआ है, जो बोला नहीं जाता है कि हाँ लैक्टेशन पढ़ो, बट अंडरस्टूड है कि हमको ये पार्ट पढ़ना है। लैक्टेशन में क्या, लैक्टेशन क्या होता है, is the production and ejection of milk from the mammary gland. Mammary gland से यानी कि ब्रेस्ट से मिल्क का बनना और बाहर निकलना। अब principal hormone in promoting milk production is prolactin. बहुत सारे हार्मोन यहाँ याद करवा दिए मैंने जो एंडोक्राइन वाले सिस्टम के थे। प्रोलैक्टिन हार्मोन क्या करता है, मिल्क के प्रोडक्शन में हेल्प करता है, which is secreted from the anterior pituitary gland. Prolactin कौन सीक्रेट करता है, एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड, और प्रमोट करता है production of milk. Even though prolactin level increases as the pregnancy process, uh, progresses, क्या रहा है, इवन दो कि हाँ, इवन दो यद्यपि प्रोलैक्टिन लेवल इंक्रीज करता है एज द प्रेगनेंसी प्रोग्रेसेस, जैसे जैसे प्रेगनेंसी आगे बढ़ती है समय के साथ, नाइन मंथ नौ महीने लगते हैं ना, तो प्रोलैक्टिन लेवल भी बॉडी में इंक्रीज कर जाता है, बट उसके बावजूद नो मिल्क प्रोडक्शन ऑकर, तब क्यों नहीं कोई मिल्क आता है बाहर? रीजन क्या है, because progesterone inhibit the effects of prolactin. जो प्रोलैक्टिन का लेवल बढ़ गया है बॉडी में, उसको प्रोजेस्टेरोन क्या कर देता है, खत्म कर देता है।
और जैसी डिलीवरी हो जाती है प्रोजेस्टेरोन का लेवल डाउन हो जाता है, प्रोलैक्टिन का लेवल हाई हो जाता है। क्लियर होगी बातें? After delivery the level of oestrogen and progesterone in the mother's blood decreases, mother के ब्लड में डिक्रीज कर जाता है, and the inhibition is removed. Inhibition जो ये लोग मिल करके प्रोलैक्टिन को अपना काम करने नहीं दे रहे थे वो बंद हो जाता है। अब प्रोलैक्टिन अपना काम करेगा, मिल्क को प्रोड्यूस करवाएगा। The principal stimulus in maintaining prolactin secretion, principal सबसे बड़ा स्टिमुलस क्या है कि प्रोलैक्टिन सिक्रीट हो मदर की बॉडी में और दूध बने। वो सबसे बड़ा स्टिमुलस कहां से आता है? ड्यूरिंग लैक्टेशन, जब बच्चा दूध पीता है, इज द सकिंग एक्शन। बच्चा जब दूध पीता है, निपल से पीता है, उसको सक करता है, ठीक है। तो सकिंग से होता क्या है? Suckling initiate the nerve impulses. Suckling की वजह से जो निपल से नर्व जुड़ी होती है दिमाग में, ब्रेन में, वो सिग्नल जाता है ब्रेन में, है ना। जब सक करते हैं मसल्स वहां की क्या हो रही है? स्ट्रेच हो रही हैं। तो suckling initiate nerve impulses from stretch receptors, वहां पर जो स्ट्रेच रिसेप्टर्स हैं in the nipples to the hypothalamus, वहां से सिग्नल कहां गया? हाइपोथैलेमस में गया। The impulses decreases the hypothalamic release of prolactin inhibiting hormone, और प्रोलैक्टिन को इनहिबिट करने वाले जो हार्मोन्स हैं उनको वो क्या करवा देता है? बंद करवा देगा या कम करवा देगा। And increase release of prolactin releasing hormone, और किसको बढ़ा देगा? प्रोलैक्टिन को रिलीज करने वाले हार्मोन्स को इंक्रीज करवा देगा। सो, इसकी वजह से क्या है? More prolactin is released by the anterior pituitary, जिसकी वजह से एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड से ज्यादा मात्रा में प्रोलैक्टिन हार्मोन रिलीज होता है। बात समझ में आ रही है? First few days after birth, birth के स्टार्टिंग के कुछ दिनों के बाद ही the mammary gland secrete a cloudy fluid, एक गाढ़ा गाढ़ा फ्लूइड होता है, है ना, जैसे गांव में तुम लोगों ने देखा होगा, जो लोग गांव क्षेत्र में रहे हैं या भैंस वगैरह का शुरुआत का दूध पिया है जो फट जाता है, इसे हम फटा भी बोल देते हैं, है ना। तो वैसे ही मदर का मिल्क भी होता है, गाढ़ा गाढ़ा होता है, वो बेटा बहुत ज्यादा, अ, जरूरी होता है बच्चे के लिए, ठीक है। तो कह रहा है first few days after birth the mammary gland secrete a cloudy fluid called colostrum. जो शुरुआती मिल्क होता है चार पांच दिनों का, उसे हम कोलेस्ट्रम कहते हैं, येलोइश टाइप का रहता है, गाढ़ा गाढ़ा सा रहता है। Although it is not nutritious as milk, ये दूध की तरह उतना न्यूट्रिशियस तो नहीं है, लेकिन इट कंटेन लेट, इसके अंदर मिल्क की तरह न्यूट्रिशियस नहीं है क्योंकि इसके अंदर उतना लैक्टोज नहीं है एंड कोई फैट नहीं है, but cholesterol serve adequately until the appearance of true milk. But ये सर्व करता है बच्चे को कि हाँ तुम पेट वेट भरेगा बच्चे का, ठीक है, और जब तक कि ट्रू मिल्क आना स्टार्ट नहीं होता है तब तक उसको सर्व करता रहता है। तो फिर इसकी मेन रीजन क्या है इसके आने का? कोलेस्ट्रम, ठीक है, जो कोलेस्ट्रम के अंदर होता है और जो मैटरनल मिल्क होता है कंटेन इंपॉर्टेंट एंटीबॉडीज, ये सबसे ज्यादा जरूरी है। कोलेस्ट्रम में भर भर के बहुत ज्यादा मात्रा में एंटीबॉडीज होते हैं जो बच्चे को, बच्चे का शुरुआत में ना इम्यून सिस्टम डेवलप नहीं कर पाता है, तो कोलेस्ट्रम के अंदर इतना ज्यादा एंटीबॉडीज है कि बच्चे को इम्यून सिस्टम, मतलब जब तक इम्यून सिस्टम डेवलप नहीं कर रहा है तब तक बच्चे को बचाता है किसी भी तरह की बीमारी से। और जो शुरुआत का मिल्क होता है, आने लगता है दस पंद्रह दिन जो आ रहा है, उसमें भी एंटीबॉडीज होती हैं जो बच्चे को प्रिवेंट कर रहा है बीमारियों से। इसलिए कहा जाता है कि माँ का दूध, शुरुआती दूध जो होता है वो बहुत जरूरी है, बच्चे को देना ही देना है, ठीक है। Okay, that protect the infant during the first few month of life. तो शुरुआत के कुछ महीने जो होते हैं बच्चे को, वो माँ का दूध ही बचाता है, ठीक है ना। तो जो कि कहा भी जाता है कि कायदा अगर ये कहता है कि स्टार्टिंग के पाँच से छः महीने बच्चे को ना कुछ खिलाएँ ना कुछ पिलाएँ, केवल माँ का दूध पिलाएँ, उसके अलावा कुछ नहीं। हाँ, पाँच से छः महीने पानी भी नहीं, केवल माँ का दूध, ठीक है। आगे आते हैं, ठीक है। ये आइडियल कंडीशन बता रहा हूँ, ये मत कर देना कि हाँ सर ने कहा पानी नहीं पिलाना है, इमरजेंसी होती है कई बार, कुछ चीज़ें कंडीशन होती हैं, कई बार बच्चे का नॉर्मल जगह पे है तो, तो दिक्कत नहीं है, बच्चे को तुम धूप में ही ले गए हो कहीं घुमाने के पर्पज से, तो बच्चा तो प्यासा हो ही जाएगा। फिर आप नॉर्मल घर में रह रहे हो और एक नॉर्मल कंडीशन है तो पानी की जरूरत नहीं पड़ती है। Okay, during breast feeding neural input from nipple, जब ब्रेस्ट फीड कराती है मदर, दूध पिलाती है, तो neural input from nipple, nipple से जो न्यूरल नर्व इंपल्स हैं वो पहुँचते हैं हाइपोथैलेमस में and causes it to produce neurotransmitter, और एक न्यूरोट्रांसमीटर प्रोड्यूस होता है that suppresses the release of gonadotropin releasing hormone, जिसकी वजह से जी एन आर एच याद आ रहा है कहां पे, ये फॉलिकुलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन को प्रोड्यूस करवाते हैं। तो जी एन आर एच को क्या कर देता है, ये सप्रेस कर देता है। As a result production of L H and F S H decreases. अब फॉलिकुलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन नहीं होगा तो फॉलिकल कैसे बनेंगे, फॉलिकल नहीं बनेंगे तो ओवम नहीं बनेगा, एंड ओव्यूलेशन इज इनहिबिटेड। तो देखो बेटा ये कुदरती है, जब तक बच्चा दूध पी रहा है, ठीक है ना, तो कुदरत को भी पता है कि अभी अभी मदर ने बेबी को प्रोड्यूस किया है, तो अभी तुरंत दूसरा बेबी होने की कंडीशंस में मदर नहीं होती है। तो ये कुदरती है कि हार्मोन का ऐसा चक्र है नॉर्मल कंडीशन में कि आपको ओव्यूलेशन होएगा ही नहीं, ओवम आएगा ही नहीं। इन केस अगर क्या कहते हैं आप after delivery within month sexual activity में इन्वॉल्व भी होते हैं तो ओव्यूलेशन है ही नहीं आइडियल कंडीशन में। लेकिन आजकल ऐसा नहीं होता है, कई बार प्रॉब्लम्स होती हैं, आजकल हो जाते हैं ओव्यूलेशन, कुछ ऐसे चेंजेस हो रहे हैं, बहुतों को नहीं होते हैं, कुछ को हो जाते हैं। बट आइडियली नेचर ने एक सेटअप कर रखा है कि प्रेगनेंसी मतलब डिलीवरी होने के बाद लगभग छः महीने से साल भर ओव्यूलेशन ना हो, क्योंकि बच्चा दूध पीता है तो ओव्यूलेशन नहीं होगा, ठीक है, आइडियल कंडीशन में। But exception is always there, हमेशा होता है ऐसा कई बार कि दो से तीन महीने के अंदर ही ओव्यूलेशन होना स्टार्ट हो जाता है, तो होता है ऐसा, ठीक है ना। तो ये सारी कहानी थी, ये भी पॉइंट मैंने बताया, इसलिए ये तुम्हारा उसमें काम आएगा जब हम लोग पढ़े ना कॉन्ट्रासेप्शन मेथड में। तो इसके लिए वर्ड इस्तेमाल होता है लैक्टेशनल एमनेरिया, ठीक है ना, दूध पीने की वजह से पीरियड्स का ना आना, लैक्टेशनल एमनोरिया। तो ये सारी बातें थी, तो ये तुमको पढ़नी है। ये चैप्टर हमारा अब खत्म हो जाता है और ये लेक्चर भी खत्म हो जाता है, लेक्चर भी खत्म, चैप्टर भी खत्म। और सबसे जरूरी चीज क्या है, रिवाइज करना है बेटा। लिंक पीडीएफ का मिल जाएगा, कोई प्रॉब्लम आती है मुझे कॉल करें, अच्छे से तैयारी करें, ठीक है ना, तैयारी में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए। ये एप्लीकेशन है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, वन मार्क्स टू मार्क्स क्वेश्चन है, प्लस ऐप में आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के काफी सारे स्टेट्स के पेपर भी मिल जाते हैं। तो काफी सारी चीजें हैं, ऐप से काफी हेल्प मिलती है। और सबसे जरूरी चीज क्या है जो हमेशा बोलता हूं, रिवाइज करनी है, पढ़ाई करनी है, पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो। All the best.